Yes, hello people, I believe you're doing great and I welcome and appreciate your presence in Cuckoo's Study Lab.
Global politics में सर्टन डेवलपमेंट्स एंड इवेंट्स की वजह से जो US led liberal meritocratic order की जो ओरिएंटेशन है या अंडरपिनिंग्स हैं, वो अंडर कांस्टेंट ट्रांजिशन है। अगर उनमें सर्टन इवेंट्स और डेवलपमेंट्स की बात करें तो हमारे पास हमें पता है या नज़र आ रहा है कि अलायंसेस चेंज हो रहे हैं। स्टेट्स के बीच में जो रिलेशंस हैं उनमें एक रीअलाइनमेंट नज़र आती है। साथ ही साथ जियो पॉलिटिक्स जो है ना वो राइज करती नज़र आ रही है as a preamble to new new imperialism. इसी तरह जो एक ट्रेडिशनल नोशन ऑफ अलायंसेस था या होता था वो अब कन्वर्ट हो रहा है इनटू इशू लेड कोएलिशंस। जैसे कि डॉक्टर मलीहा लोधी अपने एक आर्टिकल में लिखती हैं कि International Relations में एक टाइम था जब स्टेट्स अलायंसेस बनाते थे in their bid to attain or pursue their national interest, लेकिन करंट जो हमारे पास एक केओटिक इन्वायरमेंट है जिसको वो कहते हैं एक वॉलेटिलिटी, एक अन, एक अनसर्टन सिचुएशन है, उसमें स्टेट्स अलायंसेस की जगह इशू लेड कोएलिशंस को प्रायोरिटाइज कर रही हैं। इसी तरह राइज ऑफ न्यू इकोनॉमीज हैं जैसे ब्रिक्स कंट्रीज हैं, स्पेशली जो चाइना का एक, एक इन्फ्लुएंशियल रोल हमें नज़र आता है, इसकी वजह से United States being the hegemon or being the author of existing order इस कोशिश में है कि किसी भी तरीके से ऐसी स्ट्रेटजीज और ऐसे मैन्यूवरिंग्स को डिप्लॉय किया जाए जिसके, जिनके थ्रू जो बैलेंस ऑफ पावर डिस्टर्ब हो रहा है, जो ग्लोबल पावर की जो ग्लोबल जो ऑर्डर की जो ओरिएंटेशंस में जो चेंजिंग्स आ रही हैं उनको कंटेन एंड कर्ब किया जाए in a bid to establish or to keep intact the US led liberal meritocratic order. आज की सिटिंग में हम देखेंगे कि यूएस अपने इन एम्बिशंस को फुलफिल करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स ले रहा है। साथ हम देखेंगे कि यूएस किन नेशंस के साथ पार्टनरशिप्स बिल्ड कर रहा है या कल्टीवेट कर रहा है, और उन पार्टनरशिप्स में स्पेसिफिकली हम आज प्रायोरिटाइज करेंगे इंडिया यूएस रिलेशंस को। और फिर इसी एरिया में हम देखेंगे कि, कि कौन से स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी एग्रीमेंट्स हैं between India and United States जो कि पाकिस्तान के लिए रेमिफिकेशंस क्रिएट कर रहे हैं।